हेलो स्टूडेंट, आज हम करने जा रहे हैं class six maths exercise 3.4 factor and multiple का एक्सरसाइज 3.4 है ये। क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में हो पाए देखते हैं कितने भी क्वेश्चन हो पाते हैं। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। Find the common factor of a. Common factor आपको निकालना है इसका twenty and twenty eight. Twenty and twenty eight के कॉमन factor निकालने हैं। तो किस प्रकार से हम कॉमन factor निकालेंगे? सबसे पहले तो इसके factor निकालेंगे। हम ट्वेंटी के देख लेते हैं। ट्वेंटी के factor, इसके factor इस प्रकार से लिख लेते हैं। वन सभी का factor होता है तो वन हो, ये हो जाएगा। वन के अलावा ट्वेंटी में देखो टू का भागा पूरा पूरा जाता है, टू से डिविजिबल है। फिर थ्री से डिविजिबल नहीं है, फोर से डिविजिबल है, फाइव से डिविजिबल है, उसके बाद फिर टेन से डिविजिबल होता है, उसके बाद ट्वेंटी से डिविजिबल होगा। देखिए ट्वेंटी के सारे factor हमने यहाँ पे लिख दिए हैं। क्या क्या factor है? वन टू, ये लिखे कैसे? ये लिखे जब ट्वेंटी का मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा कॉर्नर पर करके दिखाता हूँ। ये देखिए, अगर मैं ट्वेंटी ये लिखूँ तो इसके factor बनाए तो टू से टू टेन जा, फिर टू फाइव जा, फाइव वन जा, ठीक है ना। इस प्रकार से देखिए टू इसमें अकेला ये सामने दिख रहा है, वन आपको जितने भी ये नीचे इतना पोर्शन जो होता है ना, ये सारे factor में आ जाते हैं, ठीक है ना। ये पोर्शन जितने इसमें जो जो नंबर आएंगे वो सब factor में आ जाएंगे। अब आप कहेंगे टेन है, फाइव है, वन है, टेन है, फाइव है, वन है, इधर भी फाइव दिख रहा है आपको, बट फोर कहीं नहीं दिख रहा है। फोर देखो ये टू और टू दो बार आए हैं, टू टू जा फोर, यहां से फोर भी हो जाएगा और ट्वेंटी ट्वेंटी खुद का मल्टीपल तो होता ही है। इसी प्रकार से हम ट्वेंटी एट का भी देख लेते हैं। ट्वेंटी एट के मल्टीपल लिखते हैं, वन सभी का होता है, फिर टू से भी ट्वेंटी एट में भागा जाता है, थ्री से नहीं जाता है, फोर से जाता है, फिर फाइव से नहीं जाता है इधर, उसके बाद सिक्स सेवन, उसके बाद आता था सेवन, इसका फिर सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ठीक है ना। फिर सेवन के बाद सीधे फोर्टीन का जाएगा, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, फिर ट्वेंटी एट का ट्वेंटी एट खुद का। इसका दूसरा तरीका ये भी है, देखिए ट्वेंटी है ना, तो वन से अगर इसका, इसका एक factor वन लिखे तो दूसरी तरफ ट्वेंटी लिखे, ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी, ये टू का देखो टेन जा टू टेन जा ट्वेंटी, फाइव फोर फाइव जा ट्वेंटी। इसी प्रकार यहाँ भी चेक कर लेते हैं आप कि हमारे जो factor है वो सही है नहीं है। वन ट्वेंटी जा वन ट्वेंटी एट जा twenty eight, two into fourteen, fourteen two जा ट्वेंटी एट, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। इसका मतलब हमारे factor सब ओके है। अब इधर क्या करते हैं, एक लाइन खींच देते हैं, यहां पर लिख लेते हैं कॉमन factor बराबर। देखिए कॉमन क्या क्या है? एक तो वन है, फिर टू है, फोर भी कॉमन है, और देखिए और तो कोई नहीं है, तो यहाँ लिख देते हैं वन टू एंड फोर, ये इसके कॉमन फैक्टर हो जाएँगे, तो यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ये देखिए अगर ये रफ काम जो हमने किया है यहाँ पर नहीं होता तो ज़्यादा बेहतर आपको महसूस होता। ये रफ काम जो कराया था इसलिए कराया था कि आप इसको समझ सकें, ठीक है ना। तो इसके कॉमन फैक्टर क्या हो जाएँगे? One comma two comma four, जो सब में होंगे, यानी कि इसमें भी होंगे इसमें भी होंगे। इसी प्रकार से एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, उससे आपको ज्यादा बेहतर समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। बी पार्ट हम लेके चलते हैं बी पार्ट की तरफ। बी पार्ट क्या कहता है? बी पार्ट है बुक में अगर देखें fifteen and twenty five, fifteen and twenty five, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, फिफ्टीन के फैक्टर बना देते हैं। Factor of fifteen, one three five fifteen, ये फैक्टर हो गए, ठीक है ना। इसी प्रकार ट्वेंटी फाइव के बना देते हैं। कैसे निकले अभी बतलाते हैं आपको। ट्वेंटी फाइव का वन सबका होता ही होता है, उसके बाद ट्वेंटी फाइव का अगला फैक्टर क्या होगा, फाइव। हम जो जिसका इसी के नीचे लिख देते हैं फाइव का, ठीक है ना। अगला इसका फैक्टर जो होगा वो सीधे ट्वेंटी फाइव होगा। ऐसा भी कई जगह पर करते हैं जिससे कि हमें कॉमन ढूँढने में आसानी हो जाए। अब कॉमन देखो जो जिसकी लाइन पे है, जिस लाइन पे दोनों हैं वो तो कॉमन रहेगा, जैसे ये कॉमन है। अब यहाँ कॉमन फैक्टर लिख देते हैं, M M O N common factor बराबर क्या हो जाए, एक तो वन हो गया, दूसरा ये देखो फाइव दोनों जगह है, फाइव हो गया, बाकी इसके अलावा कोई भी इसमें कॉमन नहीं है। तो कॉमन फैक्टर क्या हो जाएँगे, वन कॉमा फाइव, तो इसका आंसर हो जाएगा वन कॉमा फाइव, ठीक है ना। अच्छा एक पार्ट और है, इसको भी लगे हाथों कर लेते हैं, ठीक है ना। बड़ा पार्ट जो एक पार्ट आप थर्टी फाइव और एंड फिफ्टी वाला आप करके दिखाएँगे, फिफ्टी सिक्स और वन ट्वेंटी वाला हम करके दिखाते हैं। D part fifty six and one twenty, D part fifty six and one twenty. देखिए ये थोड़ा सा बड़े नंबर हैं इसलिए इनका हम आपको करा के दिखा रहे हैं, ठीक है ना। फिफ्टी सिक्स एंड वन ट्वेंटी। तो सबसे पहले क्या करते हैं, फिफ्टी सिक्स के फैक्टर लिख देते हैं। यहाँ पर फिफ्टी सिक्स ये लिख दिया हमने, फिफ्टी सिक्स के फैक्टर क्या होंगे, वन सबका फैक्टर होता है, वन तो आप लिख ही दीजिए, क्योंकि अब देखो यहाँ डिविजिबिलिटी नियम जो पहले आपको पढ़ाए गए हैं उनमें से यहाँ पर यूज होता है, इसीलिए वो डिविजिबिलिटी लॉज आपको पढ़ाए जाते हैं। फिफ्टी सिक्स में देखो लास्ट का नंबर इवन है, यानी कि टू का भी जाएगा ही जाएगा। इन दोनों का जोड़ करो सिक्स फाइव इलेवन, इलेवन में थ्री का नहीं जाता है तो यानी कि थ्री का इसमें भी नहीं जाएगा। अब चलते हैं फोर की तरफ, फोर की तरफ लास्ट के दो अंकों को देखते हैं, तो फोर का इसमें फोर वन जा फोर, फोर जा सिक्सटीन, फोर का जाएगा यानी कि फोर इसका मल्टीपल हो जाएगा, ठीक है ना। फिर चलते हैं फाइव की तरफ़ फाइव से नहीं जाएगा, लास्ट में ज़ीरो फाइव होना चाहिए। सिक्स की तरफ़ सिक्स का भी नहीं जाएगा। सिक्स का कैसे चेक करते हैं? टू का देखा, थ्री का देखा, क्योंकि थ्री का नहीं जा रहा था तो सिक्स का भी। फिर सेवन, एट जा फिफ्टी सिक्स, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, ठीक है ना? उसके बाद फोर्टीन फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स, उसके बाद ट्वेंटी एट और उसके बाद फिफ्टी सिक्स। ये इसके सारे फैक्टर हमने लिख दिए। अब लिख देते हैं वन ट्वेंटी के फैक्टर भी लिख देते हैं। वन ट्वेंटी के क्या हो जाएँगे? पहला वन हो जाएगा, उसके बाद टू से भागा जाए, जाता ही जाता है, इसमें थ्री से भी जाता है। देखो सभी को लिख देते हैं, थ्री फोर से भागा जाता है, फोर फाइव से भी जाता है, फाइव, ठीक है ना, सिक्स से भी जाता है, सेवन से नहीं जाता है, एट से भी जाता है, टेन से भी जाता है, ठीक है ना, ऐसे करके और देखते हैं, ट्वेल्व से भी जाता है, और उसके बाद आपका फिफ्टीन से भी जाता है, ट्वेंटी से भी जाता है। अब इस जगह आगे कोई जगह नहीं है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं इसका, ट्वेंटी से भी जाता है और ट्वेंटी फाइव से भी जाता है, ट्वेंटी फाइव से नहीं जाता है, ट्वेंटी से जाता है, ठीक है ना। और उसके बाद कहाँ चले जाएगा, फोर्टी से भी जाता है, थर्टी से भी जाएगा, थर्टी, फोर्टी, सिक्सटी और यहाँ पर खुद ये वन ट्वेंटी ये आ जाएँगे, ठीक है ना, सारे फैक्टर ये आ गए। अब देखते हैं कॉमन फैक्टर, यहाँ पे लिख देते हैं common factor, C O M M O, ठीक है ना। ये देखो क्या क्या कॉमन आया, यहाँ से थोड़ा सा देख लेते हैं क्या क्या कॉमन आया। वन कॉमन आया तो वन लिख दिया, टू कॉमन आया टू भी लिख दिया। देखो भैया फोर भी कॉमन है, यहाँ यहाँ फोर। उसके बाद क्या कॉमन है देखो तो जरा, एट कॉमन है उसके बाद, ठीक है ना, एट भी इसका फैक्टर हो गया कॉमन फैक्टर। उसके बाद देखे तो कोई मैच कर रहा है, thirty forty sixty twenty eight, इसके बाद कोई भी मैच नहीं कर रहा है, ठीक है ना। तो ये इसके कॉमन फैक्टर हो जाएँगे, ठीक है। अगर कोई और भी मैच कर रहा है तो आप भी देख सकते हैं उसमें, बाई चांस इसमें कोई फैक्टर छूट गया हो तो उसको आप भी चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये जो था क्वेश्चन नंबर वन था।